आज के कारिक्रम में हम आपको बताएंगे सूर्य देव के ग्रहन के बारे में सूर्य देव का ये ग्रहन कब लग रहा है, इसकी स्थिती परिस्थिती क्या है किन राशियों पर और देश दुनिया पर इसका कैसा प्रभाव पड़ेगा और अलग-अलग राशी के लोग इसके दुश प्रभाव से बचने के लिए कौन से उपाए करेंगे इस विशय पर आज बात करेंगे तो चलिए कारिक्रम की शुरुवात करते हैं और सबसे पहले जान लेते हैं सप्ताह का मंत्र सप्ताह का मंत्र है एही सूर्य सहस्त्रांशो तेजो राशे जगत पते अनुकंप्य माम भक्त्या ग्रहनार्ग दिवा करह रोज सुबह जब सूर्य भग्वान को जल अर्पित करते हैं उसके बाद तीन बार इस मंत्र को पढ़ने से आपका सूर्य को जल देना संपूर्ण हो जाता है और सूर्य देव की विशेश क्रपा आपको मिल जाती है इस मंत्र को सूर्य को जल देने के बाद पढ़ने से जीवन में सूर्य के शुब प्रभाव प्राप्त होते हैं जीवन में बेहतर स्वास्थ और तेजस्विता व्यक्ति को प्राप्त हो जाती है अपने विशेश पर आते हैं सबसे पहले ये जानते हैं कि जिस सूर्य ग्रहन की हम बात कर रहे हैं इस सूर्य ग्रहन का मामला क्या है देखिए इस बार सूर्य ग्रहन दो अक्टूबर को है दो अक्टूबर को सूर्य ग्रहन इस बार है और इसका आरंभ भारती ये समय से रात के नौ बच कर बारह मिनट पर है दो अक्टूबर की रात नौ बारह पर इस सूर्य ग्रहन का मध्यरात्री का समय होगा रात में बारह बच के पंदरह मिनट पर यानि तीन तारीख की शुरुवात हो चुकी होगी अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से और बारह पंदरह पर ये सूर्य ग्रहन मजबूत होगा इस ग्रहन का समापन दो अक्टूबर की रात बिता करके तीन अक्टूबर को भोर में या दो और तीन अक्टूबर की रात में तीन बच के सत्रह मिनट पर इस ग्रहन का समापन होगा यानि ये ग्रहन है दो अक्टूबर को मध्यरात्री में और तीन अक्टूबर को अरली मौर्निंग ये ग्रहन समापत हो जाएगा ये ग्रहन कन्या राशी और हस्त नक्षत्र में लग रहा है कन्या राशी और हस्त नक्षत्र में है ये ग्रहन ये वलयाकार सूर्य ग्रहन है कई कई तरीके के सूर्य ग्रहन होते हैं उपच्छाया, प्रच्छाया, खग्रास, खंडग्रास ये जो सूरिग्रहन है ये वलयाकार सूरिग्रहन है और ये वलयाकार सूरिग्रहन भारत में दर्शनिय नहीं होगा आप कम्प्यूटर की सहायता से, टीवी चैनल्स की सहायता से इस ग्रहन को भले ही देख सकें लेकिन भारत वर्ष में ये ग्रहन दर्शनिय नहीं होगा एस्टो तक आप पर आपको मिलेगा भविश्य से जड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए एस्टो तक आप और चिटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट एस्टॉलोजर से